Hello friends, welcome to Jarvis campus. आज हम बात करने वाले जो लीनियर इक्वेशन पढ़ रहे थे, पर अगर आपको लीनियर इक्वेशन जो है वो लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में, यानी कि जो हमने सिंपल फॉर्म सीखा उसके अलावा कोई थोड़ा ट्रिकी टाइप में दिया गया हो तो उसका अगर सॉल्यूशन बोला जाए तो आप कैसे सॉल्व करोगे। तो उसके लिए एक एग्जांपल ले लेते हैं पहले तो। X plus one divided by two x plus three is equals to three upon eight. तो यहाँ पे आप देखोगे और बोल पाओगे कि ये लीनियर इक्वेशन है नहीं, क्योंकि हमने पढ़ा था कि लीनियर इक्वेशन में जो वेरिएबल है वो हर बार या तो is equals to के एक साइड आते होंगे या तो फिर is equals to के दोनों साइड आते हैं, पर कभी भी ऐसा नहीं पढ़ा कि वो डिवीज़न में भी आते हैं, राइट। पर यहाँ पे तो डिवीज़न में, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, तो पहले ये जो इक्वेशन है उसको सिंप्लीफाई करेंगे लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में। तो यहाँ पे जब सिंप्लीफाई करना है तो पहले हम क्या काम करेंगे, तो यहाँ पे जो भी डिवीज़न वाला यहाँ पे टर्म दिख रहा है उसी से दोनों साइड मल्टीप्लाई कर देंगे। जैसे कि सबसे पहले यहाँ पे टू एक्स प्लस थ्री जो डिवीज़न में है उसको यहाँ से हटाना है, तो हम क्या करेंगे, दोनों साइड इसको मल्टीप्लाई कर देते। तो यहाँ पे जब मल्टीप्लाई करते हैं तो लेफ्ट हैंड साइड में two x plus three, two x plus three cancel हो जाएगा, और फिर यहाँ पे जो नया इक्वेशन यहाँ पे रेडी हो रहा है उसमें हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो ये जो एट है यहाँ से निकालना पड़ेगा ना डिवीजन में से, तो एट को भी दोनों साइड मल्टीप्लाई करते हैं। तो दोनों साइड जब एट को मल्टीप्लाई करते हैं तो यहाँ पे राइट हैंड साइड में एट कैंसिल हो जाएगा। तो हमें ये नया कुछ इस तरह से इक्वेशन दिख रहा है। अभी हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो कि एट को हम किससे मल्टीप्लाई करेंगे, तो कि ये जो x प्लस वन है उसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे। एंड यहाँ पे जो देखोगे आप थ्री ही था राइट हैंड साइड, उसके साथ यहाँ पे मल्टीप्लाई क्या है टू एक्स प्लस थ्री, तो उसको यहाँ पे मल्टीप्लाई करेंगे। तो ये जो एट है एक बार x से मल्टीप्लाई होगा, एक बार वन से मल्टीप्लाई होगा। सेम थिंग थ्री जो है वो एक बार टू एक्स से मल्टीप्लाई होगा और थ्री जो है वो थ्री से मल्टीप्लाई होगा। तो यहाँ पे आप जब मल्टीप्लिकेशन करते हो तो आपको पता चलेगा कि ये तो हमने जो दूसरा मेथड पढ़ा था ना लीनियर इक्वेशन, बट जहाँ पे इक्वल्स टू के बोथ साइड वेरिएबल हो वैसा ही ये लीनियर इक्वेशन दिख रहा है, राइट। तो अभी तो आप लोगों ने क्या किया, कोई इक्वेशन दिया गया था उसका लीनियर इक्वेशन के अंदर ट्रांसफर कर दिया। अभी ये जो लीनियर इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन कैसे करना है वो तो आप लोगों ने पढ़ा हुआ है आगे के वीडियो में, राइट। तो इसका सॉल्यूशन जो है वो कुछ इस तरह से आपको यहाँ पे मिल जाएगा और x की वैल्यू हमें ये मिल जाएगी। तो अभी आपको कोई भी ऐसा इक्वेशन दिया गया हो ट्रिकी इक्वेशन, और आपको बोला जाए कि इसको लीनियर इक्वेशन के फॉर्म में ट्रांसफॉर्म करो और x की वैल्यू फाइंड करो, तो आप ये इजीली कर पाओगे। Thank you.